नया पुरवा स्यमगड़ा से इकवना पुलिस ने सांति भंग के आरोप में एकव्यत्ति को किया ग्रिप्तार। पुलिस ने नया अले भेजा है इकवना इलाके के नया पुरवा स्यमगड़ा गाउं का पुरमामला जहां से पुलिस ने एक व्यत्ति को सांति भंग के आरोप में ग्रिप्तार किया। ऐसे में कई मामलों में पुलिस से सिकायद भी की गई है परंत पुलिस के हाथ अब तक खाली हैं। ताजा मामला इकवना इलाके के बाइपास का है जहां के पर एलाइसी के सामने कोचिंग पढ़ने आये राजे स्ट्रजापति पुत्र रामदुलारे निवासी खज़ुदार पयागपुर की साइकिल अग्या चोर लेकर फराद हो गया जिसकी CCTV फुटेज भी सामने आ गई ह पीरित ने एकवना थाने में पहुँचकर तह्री देकर करदवाही की मांगी है तहसील प्रसासन एकवना ने राजस की वसूली की तेज बड़े बकायादार को पकड़ कर भेजा जिल सावस्ती जनपत के थाना चेतिकोना इलाके का पूरा मामला है जहां पर जिलाजी काजी के नेज़ेश पर इकवना तहसील प्रसासन ने बकायादार इसकी वसूली तेज कर दी है वसूली अभियान के पहले दिन एक लाक एक्तिस जार रुपे वसूले गए इससे छेत के बड़े बकायादारों में हड़कम मच गया आपको बता दे बकायादार वसूली अभियान से बचने के लिए सक्रिय हो गए है वहीं लगातार तहसील दार इकवना वसूली पर लगे हुए है कुट्टे के काटने से 35 लोग पहुंचे इकवना आस्पताल स्वास्त कर्मियों ने लगाया लोगों को निसल्क रैवीज का इंजक्षन इकवना इलाके में लगातार कुट्टों का आतंग बयात है जिसके चलते भारी संख्या में लोग इकवना स्वास्त कर्मियों ने लेवीज का इंजक्षन दिया आज इकवना स्वास्त कर्मियों में अलग अलग अस्थानों से 35 लोग पहुंचे जिने स्वास्त कर्मियों ने लेवीज का इंजक्षन दिया आपको बता दे लगातार यहां पर भारी संख्या में कुट्टे के काटने से लोग पहुंच रहे हैं पिछले पंदा दिनों से खराब पड़े इकवना के पावर हाउस को बिद्धुत कर्मियों ने सही करना किया सुरू अब तक नहीं मिली सफलता सावस्ति जनपत के इकवना पावर हाउस का मामला जो पिछले पंदा दिनों से खराब पड़ा हुआ है और इकवना कस्बे की सप्लाई मध्यनगर पावर हाउस से दी जा दी है जिससे इकवना वासियों को बिजली मिल पा दी है बिद्धुत कर्मियों ने इस पावर हाउस को सही करने का प्रियास किया कड़ी मसक्कत और घंटों की मसक्कत के बावजूद भी सफलता हाथ नहीं लगी इकवना इलाके के कस्बे में इस्थित पावर हाउस का एक पूरा मामला है जो पिछले कई दिनों से खराब पड़ा हुआ है और इसकी मदबमत के लगातार प्रियास किये जा रहे हैं इकवना सामदाएक स्वास केंड में BMC UNICEF का हुआ बिदाई समारोह आसा संगनियों ने कारिकम का किया आयोजन इकवना इलाके के सामदाएक स्वास केंड का मामला जहां पर CSC अधिछक डाक्टर आसिस स्रिवास्तों की अध्यचता में BMC UNICEF के ब्रिजेंदर प्रताप सिंग जो इकवना सामदाएक स्वास केंड में तैनाब थे उनका तबादला पिछले दिनों सुल्तान पर हो गया है ऐसे में आसा संगनियों ने उनके बिदाई समारो का रिकम का आयोजन किया और उन्हें यहां से बिदाई दी गई साथ ही इस दोरान उन्हें आसा संगनियों ने भेंट भी उपहार भी भेंट किये इकोना इलाके के सामराइक स्वास्त के इनकी यह रस्वीरें हैं जहां पर इस दोरान CSC अधी छग डाक्टर आचिस स्रिवास्तों के साथ साथ तमाम स्वास्त कर्मी वा आसा संगनियों मुझूद रहीं जिनकी मुझूदगी में इस का रिकम का आयोजन कर BMC UNICEF के बिजेंद्र तताप सिंग को सासम्मान बिदा किया गया स्रावस्ती के जिला चिकित साले में आज दूसरे दिन भी डाक्टर फार्मसिष्ट वा इस्टाप नर्स का कराया जाए एक दिवसे प्रसिच्चर दिमार की बुखार को लेकर स्वास्विभाग एलेक्ट मोड में हैं और लगातार यहाँ पर डाक्टर इस्टाप नर्स टेनिंग दिराए गई जिसमें अलका पांडे अर्चना बविता स्यामकेस सारिका कंचन सुनीता गोस्वामी निसा गीता इसमिता आरी लोग मौजूद है जिनकी मौजूदगी में एक दिवसे दिमार की बुखार पर बिशेश प्रसिच्चर देते हुए तमाम तरह की जान सावस्ती जनपत के जिला मुख्याले भीनिगा का मामला जहां पर जिला पंचायत अध्यच उत्रप्रदेश के सांध्चक बनने के बाद सावस्तिके प्रथम आगमन पर उन्का जगह जगह भविस्वागत किया गया लोग उन्हें बठाई दे जिम्मेदारियों के निर्भ आज जिला पंचायत अध्धच संगठन उत्तर प्रदेश का संरच्छक चुने जाने के उपरान अपने जनपन में पर्थम आगमन पर भागरा घाट की सीमा से ही लेकर के और स्रावस्तिप बिंगा तक जगह जगह जिस तरह से हमारे देवतुल कार करता हूं जिला पंचायत सदसु समानित प्लाज पर्मो सभी सहयोगियों मित्रों गुजुर्गों के द्वारा जिस तरह से जोड़दारियों भब स्वागत किया गया मैं उससे अभी बूत हूं साथ ही साथ आज हमारा जनम दिन भी है जनम दिन के उसर पर हमारे तमाम छेतरवासियों का देवतुल कार करता पदाइदकारियों का जिस तरह से असने प्रेम आशिरवार प्राप्त हो रहा है मैं बहुत हर्स की अनुबूत कर रहा हूं और आपके माध्यम से मैं समस्त शित्वासियों को विश्वास और भरोस्त दिलाना चाहता हूं कि जिस तरह से आप सब लोग का आपार असने हमको मिलता रहा है हम निरंतर आपके कंदे से कंदा विला कर चलने के लिए तरप रहेंगे बहुत बहुत धैने बाद कलक्टेट सभागार में मुख्य विकास अधिकारी की अध्याशता में उद्दोग बंधु की बैठक का किया गया आयोजब स्रावस्ति जनपत के जिला मुख्याले भीनगा का मामला जहांपर भीनगा जिला मुख्याले कलक्टेट सभागार में जिला विकास अधिकारी इसान पताप सिंग की अध्यषता में उद्दोग बंध की बैठक संपन हुई जिसमें उत्तर प्रदेश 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 उत्तर बंध की बैठक का आयोजन करते हुए जिलेक से आये हुए विफिन ब्यापारियों और उद्धोग ब्यापार प्रतिन मंडल के लोगों से बाचीत की गई और उन्हें आउस्यक दिशा ने देश दिये गए साथ ही उनसे सुठाओ भी लिए गए सक्ती मोबाइल की टीम पहुंची इकवना इलाके के कस्तूर्बा गांधी आवासिये बाली का बिद्याले यहां पर पढ़ने वाली छात्ताओं को किया जागो सक्ती मोबाइल द्वारा थानाची टिकवना इलाके के कस्तूर्बा गांधी आवासिये बाली का बिद्याले में पहुंचकर छात्तों की संख्या उनके खान पान रहन सहन साप सफाई की व्योस्था देखी गई वाली काओं को उनके अधिकारों के बारे में जागरूप करत द्याले में पहुंचकर व्योस्थाओं का निरिछन किया गया तथा यहां पढ़ने वाली छात्ताओं वा अध्यापिकाओं को तरह तरह की जानकारी देते हुए उन्हें जागरूप किया गया स्रावस्ती जनपत के इकवना इलाके के मजहुआ सुमाल में अस्थापित कस् भी रहें जहां पर पहुंचकर महिलाओं कर्मियों ने लोगों को जागरूप किया